ये शब्द ना तो हमारे हैं, ना ही यूपी के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के। ये शब्द हैं उन विदेशी बाइक राइडर्स के जिन्होंने नोएडा में इंडियन मोटो जीपी रेस में अपना जलवा दिखाया। yogi राज में बीते छह साल में यूपी में क्या बदलाव हुआ, उसे देश ने एक बार फिर उसी नोएडा में महसूस किया जहां पहले के मुख्यमंत्री पांव रखना ही अपशकुन समझते थे। उसी नोएडा में yogi ने दुनिया में टॉप टेन स्पोर्ट्स में शामिल मोटो जीपी रेस कराकर न सिर्फ ग्लोबल पहचान दिलाई बल्कि हजारों करोड़ के निवेश का बंदोबस्त भी कर दिया।
एक संभावनाओं वाला प्रदेश है। ये संभावनाएं इंफ्रास्ट्रक्चर में, रोड कनेक्टिविटी के लिए, प्रदेश के अंदर मेट्रो सेक्टर में, एयर कनेक्टिविटी में, वाटरवेज में जो ये संभावनाएं हैं, इन सभी संभावनाओं के साथ ही प्रदेश के अंदर लॉजिस्टिक के क्षेत्र में भी अपार संभावनाएं हैं। जिस क्षेत्र में मोटो जीपी का यह इवेंट आयोजित हो रहा है, यह वही सेक्टर है जहां पर भारत के दो महत्वपूर्ण freight corridor, eastern and western dedicated freight corridor, दोनों का जंक्शन है।
yogi के यूपी और भारत के लिए क्या मायने हैं, ये आप पहले कई बार देख चुके हैं, लेकिन yogi कैसे वर्ल्ड पर्सनैलिटी बनते जा रहे हैं। रविवार को ये नोएडा में तब दिखा जब yogi के सामने विदेशी बोले यूपी is great और yogi मुस्कुराकर रह गए। अब ऑटोग्राफ देते yogi की ये तस्वीर देखिए। yogi हेलमेट पर अपने दस्तखत कर ऑटोग्राफ दे रहे हैं और ये ऑटोग्राफ ले रहे हैं मोटो जीपी के सी ई ओ। राजनीति में कई बातें संकेतों से कही जाती हैं। अब इस तस्वीर को देखिए, यहां रेसिंग बाइक के साथ yogi मौजूद हैं। उन्होंने बाइक की सवारी तो नहीं की, लेकिन यह संदेश दे दिया कि यूपी के विकास की रफ्तार अब उनके हाथ में है। उनका टारगेट यूपी को नंबर वन बनाना है और yogi के इस मिशन के पीछे प्रधानमंत्री narendra modi का पूरा सपोर्ट है।
बुलडोजर तो गैर कानूनी इमारत पर चलता है, लेकिन दर्द दर्द उसको पालने पोसने वालों को होता है। आज पूरे यूपी की जनता कह रही है, यूपी प्लस yogi बहुत है उपयोगी।
असल में yogi इस वक्त ऑलराउंडर की भूमिका में है। उनका जितना फोकस सियासत और आने वाले चुनाव में रणनीति बनाने को लेकर है, उतना ही धर्म कर्म, राष्ट्रवाद, विकास योजनाओं और लॉ एंड ऑर्डर पर भी है। yogi इस प्रदेश की आर्थिक सेहत यानी इकोनॉमी को सुधारने पर सबसे ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, जिसका जीता जागता सबूत है नोएडा में संपन्न हुई तीन दिन की मोटो जीपी बाइक रेस। इसमें बी एम डब्ल्यू और रेडबुल समेत दो सौ पचहत्तर दिग्गज कंपनियों ने किसी न किसी रूप में हिस्सा लिया। इससे करीब एक हजार करोड़ के कारोबार का भरोसा जगा, यूपी के टूरिज्म सेक्टर को बढ़ावा मिला, इकोनॉमिक ग्रोथ का अवसर मिला, बुनियादी ढांचे का विकास हुआ और स्थानीय संस्कृति को बढ़ावा मिला।
अपना एक international airport, Noida international airport, Zurich airport international के साथ मिलकर के युद्ध स्तर पर उसका निर्माण का कार्य कर रही है। प्रदेश के अंदर ही अन्य क्षेत्रों में भी हम लोगों ने एयर कनेक्टिविटी को बेहतर किया है।
yogi जानते हैं कि उनका मिशन क्या है, उसे कैसे पूरा करना है। आपको याद होगा यूपी में इसी साल दस से बारह फरवरी के बीच ग्लोबल इन्वेस्टर समिट दो हज़ार तेईस हुआ, जिसके जरिए पैंतीस लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का प्रदेश में निवेश आया। बीते छह साल में yogi ने कैसे यूपी की तस्वीर बदल कर रख दी और ये सिलसिला कैसे नॉन स्टॉप चल रहा है, ये सब आपको बताएंगे। लेकिन जो लोग यूपी को सिर्फ एक राज्य भर समझते हैं, उन्हें सबसे पहले यूपी को समझना चाहिए। उत्तर प्रदेश जनसंख्या के मामले में देश का सबसे बड़ा राज्य है। यह विशाल राज्य दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर में फैला है। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के मुताबिक राज्य की जनसंख्या बीस करोड़ है। अगर यूपी को एक देश माना जाए तो यह दुनिया का छठवां सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कहलाएगा। यूपी की जनसंख्या South Korea, North Korea, Italy, Japan, Nepal, Romania, Pakistan और बांग्लादेश से भी ज्यादा है। डेटा वैज्ञानिक एरन स्ट्रैंडबर्ग बताते हैं कि अफ्रीका, यूरोप और दक्षिण अमेरिका के हर देश में उत्तर प्रदेश की तुलना में कम लोग हैं। यूपी का क्षेत्रफल ब्रिटेन के बराबर है, जो दो लाख बयालीस हजार चार सौ पिचानवे वर्ग किलोमीटर में फैला है। एस बी आई इकोरैप की रिपोर्ट के मुताबिक दो हज़ार अट्ठाईस तक यूपी की इकोनॉमी वियतनाम और नॉर्वे जैसे देशों से ज्यादा होगी। दो हज़ार अट्ठाईस तक यूपी की इकोनॉमी पाँच सौ बिलियन डॉलर को पार कर जाएगी। इन आंकड़ों को बताने का मतलब यही है कि यूपी का शासन प्रशासन संभालना किसी देश को संभालने के बराबर है, जिसमें यूपी के सीएम yogi adityanath पूरे मनोयोग से जुटे हैं।
उत्तर प्रदेश के इस ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में छत्तीस लाख करोड़ रुपए के निवेश के प्रस्ताव उत्तर प्रदेश को प्राप्त हुए। उत्तर प्रदेश के अंदर हम लोग न केवल आज देश के अंदर इन्वेस्टमेंट के बेहतरीन डेस्टिनेशन के रूप में प्रदेश को आगे बढ़ाने में सफल हुए हैं, बल्कि प्रधानमंत्री जी के विजन को आगे बढ़ाते हुए उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था आज के दिन पर देश की सबसे अच्छी अर्थव्यवस्था में से एक है।
yogi दो हज़ार सत्रह में यूपी में आए थे और अब दो हज़ार तेईस यानी बीते छह साल में यूपी में काफी कुछ बदल चुका है। शोहदों पर लगाम लगी, दंगे बंद हुए, पत्थरबाज गायब हुए। yogi राज में अपराधियों पर लगाम लगी, माफिया और गुंडों पर जबरदस्त एक्शन हुआ, इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस था। यूपी की इकोनॉमी बहुत मजबूत हुई, कानून व्यवस्था पहले के मुकाबले चुस्त दुरुस्त है। हालांकि रोजगार, उद्योग धंधों और विकास से संबंधित ऐसे कई काम बाकी हैं जिन पर काफी मेहनत होनी है। दरअसल दो हज़ार सत्रह से पहले और बाद के यूपी का फर्क खूब दिखता है और बीजेपी दिखाती भी है। राजनीति और अपराध का गठजोड़ yogi राज में खंड खंड हो चुका है। अपराध की बात बाद में करेंगे, पहले राजनीति समझ लेते हैं। दो हज़ार चौबीस के रण में सबसे अहम दुर्ग है yogi का यूपी। लोकसभा की अस्सी सीटों वाले इस दुर्ग ने अगर दो हज़ार चौदह और उन्नीस वाला इतिहास दोहराया तो विपक्षी इंडिया गठबंधन का सपना तार तार हो सकता है। यहां yogi का धर्म क्षेत्र, कर्म क्षेत्र और गवर्नेंस मॉडल एक ऐसी नजीर बन चुका है जिसको भेदना इंडिया गठबंधन के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। yogi के यूपी मॉडल में बताने और दिखाने के लिए इतना कुछ है जो विपक्ष की बोलती बंद कर सकता है। इसकी बड़ी है yogi के परफॉर्मेंस का रिपोर्ट कार्ड। दो हज़ार उन्नीस बीस कोरोना काल में जहां विश्व की विकास दर माइनस में रही, वहीं उत्तर प्रदेश में यह शून्य दशमलव दो प्रतिशत रही। आठ प्रतिशत के साथ यूपी की कुल अर्थव्यवस्था का हिस्सा करीब तेईस लाख करोड़ रुपए। उत्तर प्रदेश में वर्ष दो हज़ार तेईस में एक सौ चालीस बिलियन अमेरिकी डॉलर के निवेश का लक्ष्य निर्धारित कर रखा है। सवाल यही है, मोदी yogi की मजबूत मोर्चेबंदी के बीच इंडिया गठबंधन यूपी में क्या कर पाएगा? पिछले ही साल यानी दो हज़ार बाईस में दूसरी बार yogi के गवर्नेंस मॉडल पर यूपी की जनता मुहर लगा चुकी है। विपक्षी गठबंधन को यूपी के बदलाव की इन तस्वीरों के बीच सबसे ज्यादा भरोसा जातीय खेमेबंदी पर है। हालांकि दो हज़ार बाईस के चुनावी नतीजों को देखें तो yogi के यूपी मॉडल पर इंडिया गठबंधन की चुप्पी और सन्नाटा दोनों समझा जा सकता है। दो हज़ार बाईस में yogi के गवर्नेंस मॉडल पर यूपी के इकतालीस प्रतिशत से ज्यादा वोटरों ने भरोसा जताया, जबकि अखिलेश के एम वाई समीकरण को महज बत्तीस फीसदी वोट हासिल हुए। प्रियंका गांधी का चेहरा भी यूपी में कांग्रेस फजीहत होने से रोक नहीं पाया और कांग्रेस को पूरे यूपी में ढाई फीसदी वोट भी नहीं मिले, जबकि मायावती को भी बारह प्रतिशत वोट हासिल हो गए थे। तो सवाल यह है कि क्या यूपी विधानसभा चुनाव में सिर्फ दो साल बाद दो हज़ार चौबीस में yogi पर यूपी के बड़े तबके के भरोसे को समाजवादी पार्टी या इंडिया गठबंधन हिला पाएगा? जिस यूपी में राहुल गांधी अमेठी की अपनी परंपरागत सीट हार चुके हों, जिस यूपी में कांग्रेस तीन परसेंट से भी कम की पार्टी हो चुकी हो, जिस यूपी में अखिलेश के अस्सी में से सिर्फ तीन सांसद बचे हो, उस यूपी में विपक्ष का बंपर जीत का दावा करना किसी दिवा स्वप्न से कम नहीं लगता। और यही कारण भी है कि तमाम विपक्ष के मिल जाने के बावजूद yogi यूपी में अस्सी में से अस्सी नंबर स्कोर करने का दावा पूरे विश्वास के साथ कर रहे हैं।
Bureau report, Times Now Navbharat.